Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम embedded Figure यानी सन्निहित आकृति के क्वेश्चन करेंगे। ये पार्ट सेकंड है। अगर आपने फर्स्ट नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। embedded Figure में हमें एक क्वेश्चन फिगर दिया होता है और वह क्वेश्चन फिगर दिए गए चार ऑप्शन में से किसी एक फिगर में छुपा हुआ है, ठीक है, और उसी ऑप्शन को हमें ढूंढना है। अब देखिए हमारा क्वेश्चन फिगर कैसे है, ये एक ट्रायंगल है और उसके अंदर एक छोटी ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल के अंदर एक ट्रायंगल है। तो ए ऑप्शन में देखिए क्या कोई ट्रायंगल दी हुई है, एक भी ट्रायंगल नहीं है क्योंकि सर्कल के अंदर सर्कल है, तो ए ऑप्शन तो हमारा हो गया गलत। बी ऑप्शन में देखते हैं क्या एक ट्रायंगल है, तो एक ट्रायंगल है, ये रही, ठीक है, और उसके अंदर क्या है, एक छोटी ट्रायंगल भी है। तो आप देख सकते हो जो हमारा क्वेश्चन फिगर है वो बी ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो बी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। सेकंड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन फिगर है और चार ऑप्शन में ढूंढने की कोशिश कीजिए। फर्स्ट ऑप्शन में फर्स्ट ऑप्शन में नहीं है, सेकंड ऑप्शन में यहाँ पे एक लाइन होनी चाहिए थी, ये मिसिंग है, तो बी ऑप्शन भी गलत। सी ऑप्शन में देखता हूँ, ये तो हमारा जो एक्स फिगर है वो सी ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो सी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। थर्ड क्वेश्चन है, सबसे पहले आप इन चार लाइन को देखिए किस में है किस में नहीं है। एक, दो, तीन और चार। फर्स्ट ऑप्शन में है, ए में है, बी में नहीं है, सी में है और डी में भी है। बाकी का पार्ट हम ढूंढते हैं, ये वाला। तो आप सी ऑप्शन में देखिए, सी ऑप्शन में ये एज इट इज़ मैच करता है, तो ऑप्शन जो सी है वो हमारा सही आंसर है। फोर्थ क्वेश्चन है वेरी इजी, एक ट्रायंगल के अंदर क्या है, एक स्क्वायर बना हुआ है, ठीक है। तो आप देखिए सी ऑप्शन में एक ट्रायंगल है ये और इसके अंदर एक स्क्वायर बना हुआ है, ठीक है, तो option C is the right answer. पांचवा क्वेश्चन है, एक, दो, तीन, चार, ये चार लाइन की अरेंजमेंट है, ये हमारा एक्स फिगर है, ठीक है। तो <clears throat> अगर मैं बात करूँ फर्स्ट ऑप्शन की, तो फर्स्ट ऑप्शन में देखिए एक, दो, तीन और चौथी लाइन ये है, तो ऑप्शन ए जो है इसी के अंदर हमारा जो एक्स फिगर है वो छुपा हुआ है, तो ए ऑप्शन हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेरी इजी, ये चतुर्भुज है, ठीक है, और दिए गए चार ऑप्शन में हमें ढूंढना है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन में तो नहीं है, सेकंड ऑप्शन में देखिए आप देख सकते हो ये जो एक्स फिगर है वो बी ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो बी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। सातवां क्वेश्चन है, ये हमारा क्वेश्चन फिगर है और मैं ए ऑप्शन में ढूंढने की कोशिश करता हूँ। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो क्वेश्चन फिगर है एक्स वो ए ऑप्शन में ही छुपा हुआ है, तो ए ऑप्शन हमारा सही आंसर है। आठवां क्वेश्चन है, सबसे पहले आप इस पार्ट को ढूंढिए, तो ये पार्ट ए ऑप्शन में है और बचा हुआ ये पार्ट भी ढूंढिए, वो भी ए ऑप्शन में ही है, तो मतलब हमारा जो एक्स फिगर है वो ए ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो ए ऑप्शन हमारा सही आंसर है। नौवां क्वेश्चन है, इस पार्ट को हमें ढूंढना है। अब फर्स्ट ऑप्शन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे ये लाइन ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, बट यहाँ पर एक वर्टिकल लाइन भी थी, ठीक है। मैं कलर चेंज करता हूँ, ये वर्टिकल लाइन होनी थी यहाँ पे ऐसे, तो ए ऑप्शन में नहीं है। बी ऑप्शन में क्या है, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा लाइन और होनी चाहिए थी जो कि क्वेश्चन फिगर एक्स में है, तो बी भी गलत। सी में क्या है, यहाँ पे एक लाइन होनी चाहिए थी तभी क्वेश्चन फिगर से मैच करता, तो सी भी गलत है। डी में देखता हूँ मैं, ये लाइन फिर ऐसे, फिर वर्टिकल लाइन, फिर ऐसे, यानी ये जो हमारा क्वेश्चन फिगर है वो डी ऑप्शन में छुपा हुआ है, तो डी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। दसवां क्वेश्चन है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन, ये मतलब क्वेश्चन फिगर किस ऑप्शन में छिपा हुआ है, तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन, फिर ये टेढ़ी लाइन, फिर नीचे ट्रायंगल। फिलहाल आप इसको मैच करवाइए, तो ट्रायंगल है नीचे ए ऑप्शन में, हॉरिजॉन्टल लाइन भी है, यहाँ पे लाइन मिसिंग है यहाँ पे, तो ए ऑप्शन गलत है।
हॉरिजॉन्टल लाइन भी है, ये लाइन भी है, नीचे ट्रायंगल पूरी नहीं हो रही, ट्रायंगल पूरी नहीं है बी ऑप्शन में, तो बी ऑप्शन हमारा गलत है। सी में क्या है, ये लाइन होनी चाहिए थी कंप्लीट, तो सी ऑप्शन भी गलत। डी में देखता हूँ मैं, ठीक है, और बाकी का पार्ट भी है वो भी मैच करता है। तो हमारा जो क्वेश्चन फिगर है डी ऑप्शन में छुपा हुआ है, डी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। Thanks for watching.